गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज के स्टूडियो में मैं आपको झारखंड उत्पाद सिपाही के बारे में कुछ बताने वाला हूँ। ये जो पेपर आप देख रहे हो, ये पेपर आज के हिंदुस्तान पेपर में छापा गया है, जिसमें लिखा गया है, एजेंसी का चयन नहीं रुकी उत्पाद सिपाही की बहाली। मैं ये नहीं बोल सकता कि उत्पाद वैकेंसी की बहाली रुक गई है, लेकिन मैं बस आप लोग को ये पेपर पढ़ के बताऊँगा और इसका क्या कंक्लूजन है ये भी मैं बताने वाला हूँ। चलिए बात करते हैं इस बहाली को लेकर। रांची, झारखंड में उत्पाद विभाग के सिपाहियों की बहाली छः माह से रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑडियो फिटिफिकेशन टैग उपलब्ध कराने वाले एजेंसी का चयन नहीं चलते रुका हुआ है। सिपाहियों की शारीरिक परीक्षा में 10 किलोमीटर की दौड़ होनी है। इस दौरान हर अभ्यर्थी की बाह पर एक खास किस्म का टैग लगाया जाता है, जिसे R F I E D कहते हैं। इसी के ज़रिए दौड़ में हर व्यक्ति की मॉनिटरिंग होती है, लेकिन झारखंड पुलिस मुख्यालय स्तर पर दो बार टैग देने वाली एजेंसी के चयन का टेंडर पूरा नहीं हो सका। तीसरी बार भी टेंडर प्रक्रिया की देरी से बहाली टल गई है। बताया गया कि दो बार सिंगल वीडर आने से एजेंसी का चयन नहीं हुआ, लेकिन तीसरी बार टेंडर निकालने के बाद एजेंसी के चयन में बाधाएँ आ रही है। जानकारी के मुताबिक उत्पाद सिपाही के पाँच सौ तिरासी पदों के लिए पाँच लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है। शारीरिक परीक्षा के लिए पचास पचास हज़ार के अभ्यर्थी पर बोर्ड बनाया गया है जो शारीरिक परीक्षा लेगा। अब मैं ये बता सकता हूँ कि आप लोग को ये मैं नहीं कह रहा है कि अभी भर्ती कैंसिल हो गई, पोस्टपोन्ड हो गई, इसमें ये क्लियर नहीं किया गया। बस किया गया है कि आर एफ डी टेक्नोलॉजी के लिए जो कंपनी का टेंडर निकाला गया था वो टैग नहीं दे पा रही है। अब वो टैग कल भी दे दे, चाहे दो दिन बाद, चाहे दस दिन के बाद कंप्लीट कर दे, शायद स्टार्ट हो जाए बहाली। तो ऐसा नहीं कहा जा सकता। आप ये मत सोचने लगना ये वीडियो देखने के बाद कि बहाली टल गई, बहाली नहीं होगी, आप दौड़ छोड़ दोगे। तो मैं आप लोगों को फिर से बोल दूँ, आप लोग अपना दौड़ को स्टार्ट रखें, बहाली इस समय पे हो जाएगी, टली है, कैंसिल नहीं हुई, नहीं हुई है। तो ऑल द बेस्ट सभी को, आपने अपना दौड़ स्टार्ट रखें, रोके नहीं। ये नहीं कहा गया इसमें कि बहाली नहीं होगी चाहे टल गई, इसमें मतलब क्लियर नहीं किया गया है। फिर भी कुछ भी सही पता चलेगा तो मैं आप लोगों को बहुत जल्द बता दूंगा, मैसेज कर दूंगा कि क्या को लेकर, ऐसे इस बहाली को लेकर मैं और आगे जाकर कुछ डिटेल्स में पता करूंगा और अब जल्द आप लोग को अपडेट दूंगा। जय हिंद, जय भारत।